Hello students. Today we are going to start with a new poem that is Hum Panchi Unmukt Gagan Ke. That is poem number one of NCERT book standard 7th Hindi. Okay. ये पोएम का नाम क्या है? हम पंछी उन्मुक्त गगन के। हम पंछी उन्मुक्त गगन के मतलब क्या हुआ कि हम बर्ड्स फ्री स्काई के, मतलब क्या कि हम जो ये स्काई जितना फ्री, हम स्वतंत्र बर्ड है जिनको रोका गया है, ये स्वतंत्रता पे है, ये आज़ादी के ऊपर पूरी पोएम लिखी गई है कि पंछियों को जैसे कैद कर देते, जैसे उन लोगों को पिंजरे में डाल देते तो उनकी स्वतंत्रता, उनकी आज़ादी रुक जाती है, उसके ऊपर पूरी स्टोरी पोएम लिखी गई है। इनके कवि हैं शिवमंगल सिंह, जिनको जिनका निकनेम है सुमन। उनको सुमन नाम से भी का बुलाया जाता है। इनका नाम क्या है? शिवमंगल सिंह, बट इनका निकनेम है सुमन। ये कवि का जन्म फिफ्थ अगस्त 1915 में हुआ था और इनका निधन 27 नवंबर 2002 में हुआ था। इनका जन्म उत्तर प्रदेश भारत में हुआ है। इनने बहुत ही सुंदर रीत से, बहुत ही अच्छे से इस कविता में पंछी की स्वतंत्रता, आज़ादी के बारे में बताया है कि कैसे पंछी उड़ने के लिए बने गए। भगवान ने उनको पंख उड़ने के लिए दिए, लेकिन उनको कैदों में बंद करके उनकी स्वतंत्रता, उनकी आज़ादी रोकी जाती है। इस पोएम को बहुत ही अच्छी तरह से अपन line to line explanation with sound effect पढ़ेंगे। अब आज़ादी क्या होती है? आज़ादी मतलब इंडिपेंडेंस, मतलब स्वतंत्रता, मतलब जो चीज़ में बंदिश ना हो, खुला छोड़ दिया जाए, उसको बोलते हैं आज़ादी। सबको आज़ादी पसंद है। अगर तुमको भी आज़ादी दिया जाए तो तुमको पसंद है। अगर तुमको कितना भी अच्छा खान पीन दिया जाए, कितना भी अच्छा कुछ भी, लेकिन अगर रूम में बंद कर दिया जाए तो बाहर नहीं निकल, तो वो आज़ादी भी तुमको नड़ेगी। तुमको हर चीज़ में आज़ादी चाहिए, तुमको बंद नहीं अच्छा लगता। अब तुमको अगर कितना भी अच्छा खान पान दे, रूम में बंद करके रख दे तो भी तुमको नहीं चलेगा, वो खाना पीना भी तुमको कड़वा लगेगा, बिकॉज़ तुमको आज़ादी चाहिए, तुमको बाहर की हवा चाहिए, तुमको बाहर आराम से घूमने के लिए चाहिए, इंडिपेंडेंस चाहिए। वो रूम ही रूम, बंद रूम में तुम काफ़ी टाइम तक नहीं रह सकते हो। जैसे कि अभी लॉकडाउन वाली सिचुएशन है, सबको अपने अपने घर रहना है, लेकिन लोग नहीं रह पा रहे बिकॉज़ उनको खुला रहने की आदत है, उनको रोज़ घर से बाहर निकलने की आदत है। तो घर में ही घर में रह के लोगों को घुटन हो रही है, उनको अपनी आज़ादी नहीं मिल रही है, उनको घर में रह के जैसे पिंजरे में बंद कर दिया गया है वैसा फील होता है। जैसे ही सब शॉप्स खुली, लोगों ने तुरंत बाहर जाना शुरू कर दिया बिकॉज़ वो इतने टाइम तक पिंजरे में थे, घर में रहना उनके लिए एक पिंजरे में रहना जैसा था, तो उनको भी स्वतंत्रता चाहिए था। तो उन लोगों ने जैसे किसी को भी, हर जो इंसान हो, पक्षी हो, हर को स्वतंत्रता पसंद है, किसी को भी कैद रहना नहीं पसंद, किसी के अंडर रहना नहीं पसंद है। फिर भले ना क्यों उनको सोने की चीज़ें भी क्यों ना मिलता हो, सोने के कमरे में भी क्यों ना रहते हो, सोने की चीज़ों में खाना भी क्यों ना खाते हो, लेकिन अगर उनको एक ही जगह बार बार रहना पड़े, बाहर की दुनिया देखना ना मिले, स्वतंत्रता ना मिले, इंडिपेंडेंस ना मिले, तो उनके लिए वो सोना भी वेस्ट है।
ओके, इससे अपन ये पोएम शुरू करेंगे। ओके, स्टार्टिंग करते हैं फर्स्ट दो लाइन से।
Hum Panchi Unmukt Gagan के पिंजरबद्ध ना गा पाएँगे।
मतलब क्या बोलना चाहते हैं पोएम, पोएट क्या बोलना चाहते हैं कि पक्षी क्या बोल रहे हैं, पक्षी बोल रहे हैं कि हम पंछी मतलब हम बर्ड्स उन्मुक्त गगन के मतलब फ्री स्काई के लिए बने गए हैं, मतलब स्काई में जिधर जाओ उधर घूम सकते हैं हम। हम ये जो बर्ड्स हैं वो फ्री स्काई के लिए बने गए हैं। पिंजर बंद मतलब पिंजरे में बंद हम ना गा पाएँगे। पिं-, हम लोग जो पोएम, पोए, अ, जो बर्ड्स होते हैं यूजुअली सॉन्ग्स गाते हैं, यूजुअली चर्प्स करते हैं, जो यूजुअली जीना जीना सॉन्ग गाते हैं, जीना जीना म्यूज़िक बनाते हैं। तो बोले कि हम ये पिंजरे में बंद हम कुछ भी ना गा पाएँगे, हम ये फ्री स्काई के लिए बने हुए हैं, ये पिंजरे में बंद रहने के लिए नहीं बने हुए।
से टकरा कर पुलकित पंख टूट जाएँगे।
क्या बोल, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएँगे। कनक तीलियाँ मतलब क्या होता है, सोने की तीलियाँ। जो अपन पिंजरा देखते हैं तो पिंजरे के अंदर जो लाइंस होती है बीच बीच में, तो उसको बोलते हैं तीलियाँ। तो ये जो कनक मतलब सोने की जो तीलियों से टकरा कर, सोने के ये जो लाइंस है, जो केज में जो लाइंस होती है, बोले ये सोने की, भले सोने की बनी हुई हो, लेकिन इसे टकरा के इसको बार बार पंछी अपने जो पंख होते हैं वो उड़ाने की कोशिश करते हैं, तो इससे टकरा टकरा के पुलकित मतलब ये जो इतने भगवान ने हमको ये पंख दिए उड़ने के लिए, वो पंख हमारे टूट जाएँगे इससे टकरा टकरा के, because हमको उड़ने का मौका नहीं मिल रहा, हमको ये केज में ही केज में बंद करके रखा गया है।
हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे।
क्या बोला है, हम बहता जल पीने वाले मर जाएँगे भूखे प्यासे। मतलब हम नदी का पानी, नदी का पानी कैसा होता है, बहता जल मतलब कंटिन्यूस जो फ्लो हो रहा है पानी, तो बोले हम नदी का पानी पीने वाले पक्षी है, हम ऐसे अ, पिंजरे में, हम ऐसे केज में भूखे प्यासे मर जाएँगे। हमको ऐसे छोटे से बर्तन में जो पानी दिया हुआ होता है उस टाइप से पानी पीना नहीं पसंद है। हम खुले नदी में से पीने वाले पानी पीने वाले पक्षियों में से, पक्षियों को भगवान ने इसलिए बनाया ताकि वो अपने विंग से उड़ सके एंड जो नेचुरल प्रॉपर्टी उसमें से खा पी सके, ना कि उनको केज में रख के उनको एक छोटे से बर्तन के अंदर खाना पीना दिया जाए। तो क्या बोला है कि हम पंछी बहता जल पीने वाले हैं, हम भूखे प्यासे मर जाएँगे अगर हमको इस टाइप से रखा गया तो।
कहीं भली है कटुक निबौली कनक कटोरी की मैदा से
क्या बोला है? कही भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी के मैदास की मैदा से। मतलब जो मुझे अगर ट्रीज के ऊपर कड़वी लिमड़े की निबोरी मतलब है जो कड़वा जो फ्रूट आता है, तो बोले ये कड़वी निबोरी भी अगर मुझे मिल जाएगी ना, वो भी मैं खाने के लिए तैयार हूँ। वो तो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर है कंपेयर टू अगर मुझे तुम सोने के कटोरे के अंदर मैदा भी दो ना, सोने के कटोरे में तुम मुझे मैदा खाने के लिए भी दो ना, तो भी मुझे नहीं पसंद अगर तुम मुझे केज में रखते हो। अगर मैं केज से बाहर जाऊँ तो भले मैं इसके अगेंस्ट, मतलब मैं ये सोने की कटोरी में मैदा खाना नहीं प्रीफर करता, लेकिन बाहर अगर मुझे जाने मिले तो मैं निबोड़ी मतलब इतना कड़वा चीज़ भी मैं खाने के लिए तैयार हूँ अगर मुझे आज़ादी मिलती हो। पक्षियों की आज़ादी उनके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, कवि ने बताई है कि अगर उनको आज़ादी मिलती हो तो वो कड़वी निबोरी भी खाने के लिए तैयार है, भले ना तुम केज में उसको सोने की कटोरी के अंदर मैदा भी क्यों ना दो। मैदा यूजुअली पक्षियों को पसंद होता है खाना, तो वो मैदा भी छोड़ने के लिए तैयार है अगर उनको आज़ादी, उनको आज़ादी चाहिए, उनको ये केज में रहना नहीं पसंद है।
के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले।
क्या बोला है? स्वर्ण, स्वर्ण शुक्ला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले। मतलब ये जो बंधन में रखा गया, जो केज में रखा हुआ, ये जो गोल्डन केज में रखा हुआ है, सोने के बने ये केज में रखा गया है, इसमें रह रह के वो अपनी गति, उड़ान की गति भूल गए, मतलब उड़ना भूल चुके हैं, पक्षी उड़ना भूल चुके हैं इसमें रह रह के।
सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के
क्या बोल रहे हैं? बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। मतलब बस सपनों में ही देखने मिल रहा है कि कैसे हम झाड़ पे झूले खाएंगे। ये सब सपना ही रह गया because हमको केज में बंद कर दिया गया है। अब हमको खुले आसमान में स्वतंत्रता से, आज़ादी से उड़ने ही नहीं मिलता। हमारे लिए एक सपना ही रह गया कि हम झाड़ पे झूले झूले खा रहे हैं। क्लियर है? तो एक सपना ही रह गया कि हम झाड़ पे आराम से झूले खा रहे हैं, हमको एक केज में बंद कर दिया गया, हमको स्वतंत्रता नहीं है, हमको आज़ादी नहीं है बाहर खुले आसमान पे झाड़ पे झूला खाने के लिए। सिर्फ हम सपनों में ही ये चीज़ देख पा रहे हैं, हम ये चीज़ फील कर पा रहे हैं कि हम झाड़ पे झूला खा रहे हैं। ये हमारे रियलिटी बनना बंद हो गई है।
झूले। ऐसे थे अरमान के उड़ते नील गगन की सीमा पाने,
क्या बोले? ऐसे थे अरमान की उड़ते नील गगन की सीमा पाने। मतलब ऐसे हमारे अरमान है, ऐसे हमारे विशेष है कि हम लोग है ना, ये जो खुला आसमान है, ये जो ब्लू स्काई है, उसकी बॉर्डर किधर है, उधर तक हम उड़ते जाए, उसका एंड किधर है, उसका एंड किधर है, हम वो एंड ढूंढ पाए, हम वो एंड तक जा पाए। तो क्या बोला है? ऐसे थे अरमान की उड़ते नील गगन की सीमा पाने। हमारे ऐसे अरमान थे, ऐसे विशेष थी कि हम ये जो नीले गगन की एंड तक पहुँच पाए, उनकी सीमा को, उनकी सीमा तक हम पहुँच पाए।
लाल किरण सी चोच खोल, चुगते तारक अनार के दाने।
जो हमारे लाल चौच है, जो सूरज की किरणों के कलर की जो हमारे लाल चौच है, उस चौच से हम लोग अनार के जो ट्रीज़ है, ट्रीज़ के ऊपर जो पोमोग्रेनेट फ्रूट होता है, जो अनार का फ्रूट होता है, उसके दाने हम चौच से खा पाए। क्या बोला है? सूर्य किरण की जैसे, सूर्य किरण की कलर की, मतलब सन रेज के कलर की जो हमारी लाल कलर की चौच है, वो चौच हम लोग अनार फ्रूट में, अनार फ्रूट में डाले और अनार के दाने खा पाए। अनार मतलब पोमोग्रेनेट।
होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी।
क्या बोला है? होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी। मतलब ये आकाश के एंड पे पहुँचने के लिए इन पंखों की कंपटीशन लगती कि कितना फास्ट ये लोग उधर तक पहुँच पाएँगे। समझ आया? क्षितिज मतलब जहाँ धरती और आसमान मिलता है, मतलब जहाँ एंड होता है, जो आसमान का एंड। वैसे इसका आसमान का एंड किधर होता ही नहीं है, इसलिए कभी दिखता ही नहीं है। लेकिन ये क्या बोला है कि ये क्षितिज के एंड तक पहुँचने के लिए पंखों का कंपटीशन लगता है कि कितना फास्ट वो उधर पहुँच सकते हैं।
या तो क्षितिज मिलन बन जाता, या तनती सांसों की डोरी।
या तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। मतलब या तो हम जो क्षितिज है उधर पहुँच जाते हैं, या फिर हम मर जाए तो भी हम खुश है कि हम लोग एटलीस्ट हमको जो करना है हम वो करके मरे हैं। ऐसा नहीं कि हम पिंजरे में पड़े पड़े मर गए, ठीक है। तो हमको उड़ना है, हमको आज़ाद रहना है, हमको जो हमारा विशेष है, हमारे अनुमान है कि हम लोग इसके एंड तक पहुँचे, आकाश के एंड तक पहुँचे, भले ना उसके उधर तक पहुँचते पहुँचते हम मर भी जाए तो भी हमें कोई दुख नहीं है।
नीर न दो चाहे टहनी का आश्रय छिन भिन कर
क्या बोला है? इसमें कवि पक्षियों की आज़ादी की बात कर रहा है। उन्हें पिंजरे में बंद कर देने पर वह अपना स्वाभाविक रूप, जो उनका नेचर है, जो उनका भाव है, वो भूल जाते हैं। च चहचहाना भूल जाते हैं। मतलब जो उनकी जो मह महक है, जो उनकी जो खिल खिल, जो खिलते हैं वो जैसे वो उड़ते हैं, उनकी जो रूप, रंग, उनके जो ढाल है, वो भूल जाते हैं।
लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो।
क्या बोला? लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। अगर पंख दिए ही हैं, अगर हमको भगवान ने पंख दिए हैं तो हमारे उड़ने में विघ्न मत डालो, हमें रोका मत दो, हम हमको उड़ने दो, हमें स्वतंत्रता रहने दो, हमको आज़ाद रहने दो, हमको उड़ने का मौका दो, हमें केज में बंद मत करके रखो। कवि कह रहे हैं कि चाहे पक्षियों को घोंसला घोंसला बनाने के लिए पेड़ की डाली मत दो, यदि चाहो तो उनके रहने का स्थान भी तोड़ डालो, परंतु भगवान ने उन्हें उड़ने के लिए पंख दिए हैं, इसलिए उनकी परेशानी से से भरी उड़ान में किसी भी तरह की बाधा मत डालो, विघ्न मत डालो, रोको मत उनको। पक्षियों को कुछ नहीं चाहिए, उन उन्हें तो केवल खुले आसमान में पंख उड़ाकर फैलाकर उड़ने दो। पंखियों को कुछ नहीं चाहिए, उनको तो केवल खुले आसमान में पंख फैलाकर उड़ने दो, उनको आज़ादी दो, उनको केज में बंद मत करके रखो। हर इंसान को, हर पक्षी को, हर जानवर को आज़ादी चाहिए। वो जिनके लिए बने हैं उनको वो चीज़ करने दो, उनको केज में बंद करो, भले ना वो केज फिर सोने का भी क्यों ना हो, उनके लिए वो केज कोई मतलब का नहीं है, because वो पंख उनको भगवान ने खुले आसमान में उड़ने के लिए दिया है। तो उनका उनका स्वभाव जीत लेने दो, उनको उनका स्वभाव से मौज करने दो। क्लियर है? सो हमने आज ये पोयम में क्या पढ़ा कि सब पक्षी हो, जानवर हो कि इंसान हो, सबको अपनी आज़ादी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। भगवान ने जिसको जैसे बनाया उसको वैसे जीने दो, उनकी आज़ादी मत रोको। एक और बार मैं पूरी पोयम बोल देती हूँ। Hum Panchi Unmukt Gagan के पिंजर बंद न गा पाएंगे, कनक तीलियों से टकराकर पुलकित पंख टूट जाएंगे। मतलब क्या हुआ, खुले वातावरण में रहने वाले पक्षियों को पिंजरे में बंद कर देने से वह अपना स्वाभाविक रूप, वह अपना जो बात, जो नेचर है वो भूल जाएंगे, खो देंगे वो अपना रूप। हम बहता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे, कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैदा से।
पिंजरे से मिलने वाली, पिंजरे में मिलने वाली सुविधाओं से अच्छा तो उन्हें कड़वे नीम की तरह फल लगता है, कड़वे नीम का फल लगता है। वे आज़ाद रह के अपना अस्तित्व को सुरक्षित रख सकते हैं। पिंजरे में रह के तो वे भूखे मर जाएँगे। एटलीस्ट आज़ाद रह के वो अपनी, अपना अस्तित्व को सुरक्षित रख सकता है। पिंजरे में रह के तो उनको कुछ अपनापन ही नहीं लगता, वो ऐसे ही भूखे प्यासे मर जाएँगे। स्वर्ण श्रृंखला के बंधन में अपनी गति उड़ान सब भूले, बस सपनों में देख रहे हैं तरु की फुनगी पर के झूले। पिंजरों में बंद रह के तो जैसे वो अपनी चाल ढाल ही भूल गए हैं, वे झाड़ पे झूलने के सपने ही देखते रह गए हैं, वे अपने सपने पूरे नहीं कर सकते हैं। ऐसे थे अरमान की उड़ते नीले नभ की सीमा पाने, लाल किरण सी चोंच खोल चुगते तारक अनार के दाने। ऐसे अरमान थे, ऐसी विशेष थी कि जो ब्लू स्काई है उसकी एंड तक पहुँच पाए और उधर अपनी जो सूर्य किरण जैसे लाल चौच है उससे अनार के दाने खाए। होती सीमाहीन क्षितिज से इन पंखों की होड़ा होड़ी, ये तो क्षितिज मिलन बन जाता या तनती सांसों की डोरी। पक्षियों की भी इच्छाएँ होती है जो उन्हें पूरा करना चाहती है, जिन्हें वे पूरा करना चाहते हैं, वे स्वतंत्रता होके ही पूरी कर सकते हैं, क्योंकि बंद रह के तो वे आकाश में उड़ ही नहीं सकते। नीड़ न दो चाहे तन ही का आश्चर्य चिन्ह भिन्न कर डालो, लेकिन पंख दिए हैं तो आकुल उड़ान में विघ्न न डालो। कई बार उनका आसमान की सीमा से मिलन हो जाता है और कई बार वे अधूरे मिलन की झांक लिए इस संसार से चले जाते हैं। बट अगर उनको उड़ने का मौका मिला, उड़ने के लिए पंख दिए हैं तो उड़ने के, उड़ने दो, उन, उसमें विघ्न मत डालो। अगर पंख दिए हैं तो उड़ने दो, उसमें बाधा मत डालो। क्लियर है? Okay, good bye everyone. Will end this lecture by this poem and will continue with the.